जीवन मंत्रा में आपका स्वागत है पैसों के लेन दिन में साबधानी रखनी होगी चंद्रमा के अशुव असर के कारण टेंशन बढ़ सकती है ये पांच राशी वाले लोग इन दिनों में गलत फैसले भी ले सकते हैं इनके अलावा अन्य साथ राशीों के लिए सप्ता अच्छा रहेगा चलिए विस्तार से देख लेते हैं सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी की इस हफते कामकाज में थोड़ी बहुत रुकावटे आ सकती है इन दिनों में चंद्रमा गोचर कुंडली के छटे से आठवे भाग तक जाएगा इससे सप्ता की शुगात में दुस्मनों पर जीत मिल सकती है लेकिन जौव या बिजनिस में आप किसी शर्यंत का शिकार हो सकते हैं आपको संवल कर रहना होगा हलाकि कुछ मामलों में आपको किसमत का साथ भी मिल सकता है रोजमर्रा के कामकाज में धनलाव होने के योग हैं प्रपर्टी के मामलों में भाईयों या दोस्तों से मदद मिल सकती है इस सप्ता आप कुछ मामलों में थोड़े स्वार्थी हो सकते हैं कोई रुका हुआ काम इन दिनों में हो सकता है करियर में आगे बढ़ने के मौके आपको मिल सकते हैं प्रेम संबन्दों में सुधार हो सकता है सामजी काम भी पूरे हो सकते हैं इस सब्ता आपको संबेदर शील और भाबुक रहेंगे इस हपते विवादों से दूर रहने की कोशिश करें किसी बात पर आप दुखी भी हो सकते हैं सिहत के मामलों में साबधान रहें लव लाइफ की बात कर लेते हैं लव लाइफ के लिए ये समय थोड़ा मिला जुला हो सकता है इस सब्ता आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं गूमने जा सकते हैं अब करियर की बात कर लेते हैं, कामकाज में मेहनत ज्यादा हो सकती है, कोई भी फैसला जल्दवाजी में ना ले, जौब या बिजनिस में आप किसी भी तरह के शडिंत का शिकार हो सकते हैं समल कर रहें, साजेदारी के बिजनिस में आप ना हाट डाले, निवेश करते समय की भी रहेंगे, इस सब्ता चंद्रमा गोचर कुंडली के पांचवे भाब से साथ वे भाब तक जाएगा, आप नौकरी और बिजनिस से जुड़ी बड़ी योजनाय बना सकते हैं, और उन पर काम भी कर सकते हैं, इन दिनों में आप ज्यान और अपने मन की आवाज के दम पर बड़े और सटीक फैसले ले सकेंगे, रोज मर्रा के काम का समय पर निपटने से भी आप खुश रहेंगे, लब लाइफ के मामले में आपके लिए समय सही है, बर प्लेस पर किसी भी तरह आकर्शन बढ़ सकता है, लब प्रपोजल भी मिल सकता है, निवेश कर सकते हैं नौकरी या बिजनिस में आपको कोई बड़ा पद भी मिलने के योग है, सपता के बीच में दुश्मनों पर जीत मिल सकती है, लब लाइफ देख लेते हैं, सपता आपका दामपत्य जीवन सुख में रहेगा, पतनी के साथ कहीं गूमने जा सकते हैं, प्रेमियों के लिए भी ये समय अनकूल कहा जा सकता है, करियर के लिए देख लेते हैं, स्टुडेंट्स के लिए समय खासा ठीक नहीं है, कुछ फैसले आपको गलत देशा में ले जा सकते हैं, इसलिए कोई भी निड़ने अपने बड़ों से पूछ कर करें, इस अपता आपर शक्ता से अधिक खर्चा हो सकता है, ब्यापारियों के लिए समय अच्छा है, नौकरी पेशा लोगों को अधिक काम करना पड़ सकता है, सो समझ कर निवेश करें, हेल्थ के मामले में देख लेते हैं, क्या रहेगा ब्रश रासी का, किसी ना किसी बात को लेकर आप परेशान हो सकते हैं, पर से इन देनों कोई भी बड़ा काम शुरू ना करें, धन भावनाय और जिम्मेदारी की वज़े से इस हफ्ते आप व्यस्त रहेंगे, इस हफ्ता आप अपनी आर्थिक स्तिती सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे, इस हफ्ते मिथुन राशी के लोग किसी शड़ेंद के श सफलता देने वाला हो सकता है, नौकरी पेशा लोगों को मेहनत का फल नहीं मिल पाएगा, बिजनेस में भी कुछ रुकावटे आ सकती हैं, सफ्ता के आखरी दिनों में व्यापारियों को फायदा हो सकता है, हेल्थ के लिए देख लेते हैं ये सफ्ता कैसा रहेगा, इस सफ्ता आप अपनी सेहत को लेकर थोड़ा अवेर जरूर रहें, खाने पीने पर ध्यान दें, पुराने रोग परेशान कर सकते हैं, बात कर ले परिशानी आ सकती है, ओफिस में आपको कोई कठिन काम मिल सकता है, चंद्रमा की स्थिती करकराशी वाले लोगों के लिए ठीक ठाक रहेगी, सफ्ता के बीच में आप थोड़े परिशान रहेंगे, नौकरी और विजनिस के कुछ मामला और फैसलों को लेका टेंशन रहेग लेकिन आखरी तक पूरे हो जाएंगे, शुब समाचार भी मिल सकता है, लव लाइब देख लीजे करकराशी की, इस सब्ता जीवन साती के साथ सम्बन उत्तम रहेंगे, प्रेमियों के लिए समय ठीक कहा जा सकता है, पुरानी गलत पैमी दूर होने के योग हैं, करियर लोग हैं, जोखिम भरे निवेश करने से बचें, हेल्थ देख लेते हैं, क्या रहेगी, इस सब्ता आपकी सेहत पिछले दिनों की तुल्ला में अच्छी रहेगी, पिता की सेहत को लेकर टेंशन बनी रहेगी, सिंगराशी के बारे में देख लेते हैं, क्या रहेगा इस प्रतिती अच्छी है, सप्ता के शुरुआती दिनों में चंद्रमा धनभाब में होगा, आपकी कोई इच्छा भी पूरी हो सकती है जिसके बारे में आप काफी दिनों से ये सोचते आ रहे हैं, आप अपने कामकाज में एकागलता की कमी महसूस कर सकते हैं, इस सप्ता आपके पुराने विवाद सुलस सकते हैं, कारक शेतर में दूसरों से प्रतियोगता का सामना करना पड़ सकता है, सप्ता के कुछ दिन आपके लिए चुनवती पूर्ण हो सकते हैं, अपना काम इमानदारी से करें, नौकरी पेशा लोगों को अधिकारी चेक कर सकते हैं, बिजनिस के लिए समय उतार चड़ा बाला हो सकता है, करियर देख लेते हैं, कैसा रहेगा, स्टुडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन समय नकारात्मक भी नहीं है, नौकरी पेशा लोगों को इस सप्ता कोई खास जिमिदारी मिल सकती है, नई के लिए समय ठीक है, हेल्थ का देख लेते हैं, क्या रहेगा, इस सप्ता आपकी सेहत के लिए अच्छा है, लेकिन परिवार के किसी भी सदस की सेहत से आपको टेंशन हो सकती है, करन्याराशी को देख लेते हैं, क्या रहेगा, इस सप्ता इस सप्ते आप अचानक होने वाल बड़ा काम निप्टाने के लिए आपको दोस्तों भाईयों और साथ काम करने वालों की मदद मिल सकती है अचानक धनलाब होने के योग हैं फालतु खर्चे भी इन दिनों कम हो सकते हैं आपकी महत्वा कांक्षाएं बढ़ सकती हैं चलता काम निपड़ सकता है आप ज्यादा सरफ से किसी वारे में कोई ठीका टिपनी ना करें लव लाइफ देख लेते हैं कैसी रहेगी आपकी लव लाइफ के लिए समय अच्छा है जीवन साती के साथ गुमने जा सकते हैं प्रेमियों के लिए भी समय अनुकूल है करियर का देख लेते हैं करियर के मामले में आपका सब्ता ठीक रहेगा, खुद पर ध्यान दें और अपने विवेक से फैसला करें व्यापारियों के लिए समय अच्छा है, धनलाव के योग बन रहे हैं लेकिन पैसों के लेंदेन में साबधानी जरूर रखें किसी को उधार पैसा देने से बचें हेल्थ का देख लेते हैं पैसा रहेगा, सेहत के मामले में ये सब्ता सामाने रहेगा परिवार के किसी सदस्रे की सेहत को लेकर चिंता रहेगी, छोटे बच्चों की सेहत का भी ध्यान रखें बढ़ते हैं अगली राशी की ओर तुला राशी का देख लेते हैं नए काम भी शुरू होने के योग हैं पारिवारिक सहयोग मिल सकता है इस सप्ता किसी खास व्यक्ति के साथ बाच्चीत हो सकती है गोचर कुंडली के अनुसार आपको धनलाव होने के योग हैं इन दिनों में आप अपने शौक पूरे करने के लिए खर्चा कर सकते हैं इस हफते में आपको गुसा भी बढ़ सकता है रोजमर्रा के कामकाज निप्टाने में आप जल्दवाजी कर सकते हैं किसी भी तरह की रिस्क लेने में आप पीछे नहीं अटेंगे इन दिनों में आपको थोड़ा साबधान भी रहने की जरूरत है कुछ लोग आपको ठगने और धोका देने की कोशिश कर सकते हैं लब लाइब देख लेते कैसी रहेगी लब लाइब के लिए ये सपता ठीक है प्रेम सम्मंदों में गहराई बढ़ सकती है सपता के बीच में जीवन साथी के साथ थोड़ी अनवन हो सकती है करियर देख लेते हैं स्टुडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा है प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए भी समय ठीक है इस सपता आपकी आर्तिक स्तेती ठीक रहेगी नौकली पेशा लोगों के लिए समय अनकूल है सोच समझ कर निवेश करें हेल्थ देख लेते हैं आपकी सेहत इंदनों ठीक रहेगी बदहजमी या गैस समंदित परिशानी पढ़ सकती है ब्रश्यक रासी वालों के लिए सपता कैसा रहेगा देख लेते हैं जरा रुके हुए कामकाज पूरे होने के योग हैं इस सपता कोई खास काम शुरू करना हो या कोई बड़े फैसला लेना हो तो अनुभवी की सला जरूर ले लें रुके हुए कामकाज पूरे होने के योग बन रहे हैं अदूरे काम निप्टाने की कुशिश करें चुनोतियों के वावजूद आप सफल हो सकते हैं आप अपने दाइरे से बाहर भी कई खशित्रों में सक्रिय और सफल हो सकते हैं सफते आप कोई खास फैसला भी ले सकते हैं जिससे आपको फायदा हो सकता है बढ़ों का सम्मान कर लाइफ देख लेते हैं कैसी रहेगी यदि आप किसी को अपने दिल की बात बताना चाह रहे हैं तो बता देएं पती पतनी के बीच समंद सामन रहेंगे, आपकी लव लाइफ के लिए ये सब्ड़ का करीयर के मामरे में देख लेते हैं स्टूडेंट्स के लिए समय अच्चा करते हैं धनुराशी की इस हफते चंद्रमा गोचर कुंडली के दसवे भाव में चल कर बारवे भाव तक जाएगा इन दिनों में आपको धनलाब हो सकता है भूमी और भवन खरीदने के योग बन रहे हैं बचत करने की कोशिश करें फालतु खर्चों पर कंट्रोल करें विप पेशा और बिजनिस करने वालों के लिए ये समय अच्छा हो सकता है प्रॉपर्टी समंदी मामलों में बड़े फैसले भी इन दिनों में आपको लेने पड़ सकते हैं रोजमर्रा के कामकाज गुले कर थोड़ी टेंशन हो सकती है छोटे भाई बहनों से वैचार इकमत लबलाइब देख लेते हैं कैसी रहेगी इस राशी के विभाईत लोगों के लिए साथ दें ठीक रहेंगे तनाव खत्म हो सकता है करियर देख लेते हैं स्टुडेंट्स को सफलता मिल सकती है इस सब्ता आर्थिक इस्तिती अच्छी हो सकती है व्यापारियों के लिए समय अच्छा रहेगा और ये सब्ता उत्तम लाव के योग बन रहे हैं हेल्थ देख लेते हैं कैसी रहेगी धनूराशी वालों की हेल्थ परिवार के बड़े लोगों से खास्तोर पर माता की सेहत के स्वास्त को लेकर थोड़ी टेंसर्ण हो सकती है आपको भी कोई पुराना र सकती है इस हबते सब्ता के पारिवारिक और आर्थिक समस्याओं में राहत मिलनी शुरू हो जाएगी सोचा हुआ कोई खास काम भी पूरा हो सकता है परिवार के साथ समय बीतेगा मान सम्मान भी मिलेगा लव लाइफ देख लेते हैं प्रेम संबंदों के लिए समय ठीक है इन दिनों में पार्टनर आपसे संतोष्ट और खुश रहेगा करियर देख लेते हैं इंस्टूडेंट्स का करियर कैसा रहेगा मिला जोला रहेगा साजेदारी के कामों से साभधानी रखें अधिकारीओं की मदद बिल सकती हैं हेल्थ के मामले में देख लेते हैं सप्ता जरूरी चेक अप करवाले मौसम परिवर्तन से तक्लीफ होने की समभावना है, बच्चों की सेहत में भी उतार चड़ाप हो सकते हैं, सापधानी बरते हैं। कोई राज की बाद भी उजागर होने से आपको परिशानी बर सकती है, इस सब्ता कोछ अधूरे काम पूरे हो सकते हैं, चोटे चोटे अच्छे काम पूरे होने से आने वाले दिनों में आपको कोई बड़ा फायदा हो सकता है, इन दिनों में आप चोटे चोटे बदलाब करे लव लाइफ कैसी रहेगी ज़रा देख लेते हैं लव लाइफ सामाने रहेगी जीवन साथी से सहयोग मिलेगा चोटी चोटी बातों पर ज्यादा ध्यान ना दें तो अच्छा है पार्टनर के साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं करियर के मामले में कैसा रहेगा कुमराशी वालों का जड़ा देख लेते हैं आप किसी प्रतियोगी परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो जल्द ही आपको सफल का मिल सकती है नौकरी पेशा लोगों के लिए ये समय ठीक नहीं है नया काम करने से बचें हेल्थ का पाया कैसा र अलाकात हो सकती है आपका प्रभाब भी उन पर पड़ेगा इस समय आपको लेंदेन में फायदा हो सकता है नौकरी में भी प्रमोशन के योग बन रहे हैं पिछले कुछ दिनों से चल रहा मानसिक तनाव इस सप्ता कम हो जाएगा रूटिन कामों में किसमत का साथ मिल सकता ह सिहत के मामले में कोई बड़ी परिशानी नहीं है धहरे सी भी आपको काम लेना होगा प्रोपर्टी से जुड़े कुछ महत्पून मामले आपके फिबर में हो सकते हैं वानी पर संयम रखें महत्पून कामों में फैसले लेने से पहले किसी अनववी की सला जरूर कर लें काज की तारीफ होगी अधिकारियों से सहयोग मिलेगा ब्यापारियों के लिए लाब का समय है इस्टूडेंट्स के लिए समय ठीक है करियर को लेकर अस्मन जस्की इस्तिती खत्म हो जकती है अर्थिक मामलों में ये सब्ताप के लिए अनुकूल है हेल्थ के मामले में कैसा रहेगा ज़रा देख लेते हैं सबता आपकी सेहत पहले से थोड़ी ठीक रहेगी मौसमी बिमारियों से बच कर रहें काम ज्यादा होने से ठकावट रहेगी तो ये था जीवन मंत्रा का आगामी राशी फल ऐसी ही खबरें देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें लाइक करें और शेयर करें नमस्कार